Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं राजस्थान जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। राजस्थान में किसी भी एग्जाम के अंदर आप बैठते हैं तो उसके अंदर राजस्थान जीके जरूर आता है और राजस्थान जीके के ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भले आप किसी भी एग्जाम में बैठते हैं और राजस्थान जीके आते हैं तो उसके अंदर ये क्वेश्चन बार बार आपको पूछे जाते हैं। तो आप वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। राणा सांगा की मृत्यु कब हुई थी? तीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को हुई थी। राणा सांगा की मृत्यु हुई थी तीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन, तीस जनवरी पंद्रह अट्ठाईस को राणा सांगा की मृत्यु। अगला क्वेश्चन है, विषम घाटी पंचानन की संज्ञा मेवाड़ के किस शासक को दी गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है राणा हमीर को। एक नंबर ऑप्शन सही होगा, विषम घाटी पंचानन राणा हमीर। अगला क्वेश्चन है, हुडा सम्मेलन सत्रह सौ चौंतीस एडी को एडी की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने हुडा सम्मेलन की अध्यक्षता की थी और हुडा सम्मेलन सत्रह सौ चौंतीस में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है चावंड में। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था उसके बाद में महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी बदली थी, तो वो नई राजधानी बनाई थी चावंड। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। हाल ही में चावंड में महाराणा प्रताप का पेनोरमा बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो हल्दी घाटी का युद्ध है वो अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर को लड़ा गया था। तो इसका तीन नंबर ऑप्शन सही होगा, पंद्रह अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर हल्दी घाटी का युद्ध, तीन नंबर ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़ के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? एक नंबर है, बप्पा रावल सिसोदिया राजवंश के संस्थापक थे। बप्पा और उसके वंशजों ने चित्तौड़ पर सोलहवीं शताब्दी तक शासन किया था। यह एक जलाशय और वर्तमान में भीमलत के नाम से जाना जाता है। पंद्रहवीं शताब्दी में यह मौर्य राजपूतों द्वारा स्थापित था और पंद्रह सौ अड़सठ में मेवाड़ की राजधानी बना था। मेवाड़ ने तब अपनी राजधानी को उदयपुर स्थानांतरित कर दिया था। और चार नंबर ऑप्शन है ये गलत है। तेरह सौ तीन ईस्वी में बहादुर शाह ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया था, ये बहादुर शाह ने नहीं किया था। अगला क्वेश्चन है, तेरहवीं शताब्दी ईस्वी के प्रारंभ में राजस्थान का सबसे प्रमुख और शक्तिशाली राज्य कौन सा था? तो मेवाड़ राज्य। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, तेरहवीं शताब्दी में सबसे शक्तिशाली राज्य था मेवाड़। अगला क्वेश्चन है, चावंड राजधानी किससे संबंधित रही है? तो महाराणा प्रताप से संबंधित रही है। तीन तीन नंबर ऑप्शन सही होगा, चावंड राजधानी महाराणा प्रताप ने बनाया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की तरफ से युद्ध में शामिल हुए थे? तो हकीम खां सूरी। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा इसका, हकीम खां सूरी। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की तरफ से युद्ध में शामिल हुए थे हकीम खां सूरी, सेना नायक के रूप में। अगला क्वेश्चन है, महाराणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? तो बयाना के युद्ध के अंदर है वो महाराणा सांगा ने बाबर की सेना को हराया था, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा चार नंबर ऑप्शन बयाना युद्ध।
अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा रचित ग्रंथ संगीत राज किस कितने रत्न कोशों में विभक्त है? तो पांच रत्न कोशों में विभक्त है। इसकी व्याख्या देखिए तो वह पांच रत्न है। संगीत संगीतराज को पांच रत्न कोशों में विभक्त किया था। पाठ्य रत्न कोश, गीत रत्न कोश, नृत्य रत्न कोश और वाद्य रत्न कोश, ये पांच रत्न कोश थे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के इतिहास में हिंदू पद किस शासक को कहा जाता है? तो महाराणा सांगा को हिंदू पद कहा जाता है राजस्थान के इतिहास में। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मेवाड़ के शासक ने चित्तौड़ किले की मरम्मत करवाई थी? तो महाराणा जगत सिंह ने। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इजलास खास की स्थापना की थी? तो इजलास खास की स्थापना है वो महाराणा सज्जन सिंह ने की थी। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, महाराणा सज्जन सिंह। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप के किस सौतेले भाई को अकबर ने जहाजपुर की जागीर प्रदान की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है जगमाल सिंह ने। तीन नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जैतर सिंह था। जैतर सिंह मेवाड़ का शासक था। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन, महाराणा प्रताप ने अपनी नवीनतम राजधानी चावंड में कब स्थापित किया था चावंड को? तो पंद्रह सौ पचासी को महाराणा प्रताप ने नई राजधानी चावंड को बनाया था। अगला क्वेश्चन है, सत्रहवीं शताब्दी के सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में मेवाड़ का शासक कौन था? तो महाराणा राज सिंह फर्स्ट था। सत्रहवीं शताब्दी के सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में महाराणा राज सिंह प्रथम मेवाड़ का शासक था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित योद्धा का सही कालक्रम बताइए। तो हल्दी घाटी का युद्ध, खानवा का युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध, इसका हमें क्रम बताना है। तो तराइन का द्वितीय युद्ध पहले हुआ था, उसके बाद में खानवा का युद्ध हुआ, फिर हल्दी घाटी का युद्ध हुआ। इनका सन देखिए तो देख लीजिए, तराइन का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में प्रथम और ग्यारह सौ बानवे में द्वितीय युद्ध हुआ था, जो पृथ्वीराज चौहान व मोहम्मद गोरी के मध्य हुआ था। खानवा के युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में राणा सांगा व बाबर के मध्य हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में महाराणा प्रताप व राजा मान सिंह अकबर का सेनापति था, उसके मध्य हुआ था। अगला क्वेश्चन है, डूंगरपुर राज्य में गुहिल राजवंश का संस्थापक कौन था? तो उदय सिंह था। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, उदय सिंह। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का कौन सा पूर्व है राजवंश शैव परंपरा का निर्वहन करता है? तो वह है गुल गुहिल राजवंश। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला। तो देखिए, एक तरफ आपको जो शासक दिए हैं और एक तरफ आपको स्थान दिए गए हैं, तो इनका मिलान देखें तो मारवाड़ है वो राठौड़, यानी मारवाड़ में राठौड़ रहते थे, मेवाड़ में सिसोदिया रहते थे, और आमेर में कछुआ रहते थे और बूंदी में हाड़ा शासक था। ये मिलान है तो ये मिलान बैठता है, एक नंबर इसका सही। अगला जो क्वेश्चन है, किस मेवाड़ शासक ने के समय जावर की खानों में चांदी की प्राप्ति हुई थी? तो महाराणा लाखा के समय जावर में चांदी की खानें है वो खोजी गई थी, मेवाड़ शासक था। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, महाराणा लाखा।
अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के पक्ष में लड़े थे? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है राम सिंह तंवर राम शाह है। दो नंबर है बिद्दा झाला और तीन नंबर है रावत कृष्णदास चुंडावत और माधो सिंह है वो नहीं लड़ा था। इसका जो करेक्ट आंसर है वो चार नंबर है, एक, दो और तीन। अब इसकी व्याख्या में देखें तो हल्दीघाट के युद्ध में प्रताप के सहयोगी थे ग्वालियर से रामशाह तंवर, पाली से अखेराज सोनगरा मान सिंह, सादड़ी से जाला बिद्दा और प्रतापगढ़ से काका कांदल और शेरपुर से राणा पुंजा बीर नेता। भामाशाह उसका भाई ताराचंद ओसवाल, एकमात्र मुस्लिम पठान हकीम खां सूरी हरावल था। उस व्यक्तित्व का नाम बताइए जो कि अभिनव भरताचार्य के नाम से भी जाना जाता है। अभिनव भरताचार्य के नाम से महाराणा कुंभा है वो जाने जाते हैं। इसकी व्याख्या में देखें तो महाराणा कुंभा को संगीत प्रेमी होने के कारण अभिनव भरताचार्य या राजपूताना के सभी शासकों में सर्वप्रिय होने के कारण हिंदू सुल्तान साहित्यकारों का आश्रयदाता होने के कारण रा, राण रासो और पहाड़ी दुर्गों का स्वामी होने के कारण इसे हाल गुरु और राजनीतिक सिद्धांतों में दक्षता के कारण इसे राजगुरु की उपाधि दी गई थी। यह महाराणा कुंभा को उपाधियां दी गई हैं, अलग अलग उपाधि की अलग अलग व्याख्या की गई है। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ के विजय स्तंभ के बारे में निम्न तथ्य को पढ़िए। यह प्रसिद्ध है, उसे महाराणा कुंभा ने बनवाया था। इसकी कुल ग्यारह मंजिलें हैं। इसमें जेता की मूर्ति उत्कीर्ण है। चित्तौड़गढ़ के विजय स्तंभ के बारे में यह कथन दिए गए हैं। तो चित्तौड़गढ़ के बारे में ये कथन है तो फर्स्ट और दो कथन है वो सही है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा, सॉरी इसमें फर्स्ट और थर्ड ये दो ऑप्शन सही है। इसकी कुल मंजिलें ग्यारह हैं, ये इसका गलत है। तो इसका करेक्ट आंसर है एक नंबर ऑप्शन एक और तीन। तो इसके बारे में देखिए व्याख्या देखिए, महाराणा कुंभा द्वारा मालवा विजय के उपलक्ष्य में बनाया गया कीर्ति स्तंभ भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश तथा मूर्तियों का अजायब घर है। नौ मंजिला है और 120 फीट ऊंचे इस कीर्ति स्तंभ के वास्तुकार जेता, शिल्पा नापा, पोमा पुंजा थे। इस पर अंकित कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति की रचना अत्रि महेश ने की थी। अत्रि महेश के द्वारा इसकी रचना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, राणा सांगा के द्वारा लड़ी गई निम्न लड़ाइयों का सही कालक्रम कौन सा है? तो सबसे पहले आता है खातौली की लड़ाई, उसके बाद में आता है गागरोन की लड़ाई, फिर बयाना की लड़ाई। अब इनका सन देख लेते हैं, व्याख्या में दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, व्याख्या है वो इंपॉर्टेंट है। खातौली की लड़ाई पंद्रह सत्रह में सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य हुई थी। गागरोन की लड़ाई पंद्रह सौ उन्नीस में सांगा और महमूद शाह खिलजी सेकंड के मध्य हुई थी। बयाना की लड़ाई सोलह फरवरी पंद्रह सौ सत्ताईस को सांगा व मेहंदी ख्वाजा इश्क आका बाबर की सेनापति के साथ हुई थी। बाड़ी का युद्ध धौलपुर में पंद्रह सौ अठारह में सांगा और मियाँ माखर मियाँ माजनू इब्राहिम लोदी के सेनापति के मध्य हुई थी। खानवा का युद्ध भरतपुर में सत्रह मार्च पंद्रह सत्ताईस को सांगा व बाबर के मध्य हुई थी, जिसमें बाबर की विजय हुई थी।
सत्रह सौ, अगला क्वेश्चन है, सत्रह सौ चौरासी में आहूत हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो जगत सिंह सेकंड ने की थी। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। सत्रह सौ चौरासी में आहूत हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता जगत सिंह सेकंड ने की थी। इसकी व्याख्या इंपॉर्टेंट है। सत्रह सौ चौंतीस में मराठों के विरुद्ध सामूहिक योजना निर्माण के लिए आयोजित हुरडा सम्मेलन की अध्यक्षता महाराणा जगत सिंह सेकंड ने की थी। और मराठों ने इन्हीं केस में मेवाड़ में प्रवेश कर मेवाड़ रियासत से कर वसूल किया था। नादिर शाह आक्रमण के समय ये मेवाड़ के शासक थे। इन्होंने जगत निवास महल पिछोला झील का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, मारवाड़ से निष्कासित होने के बाद दुर्गादास को मेवाड़ राज्य में क्या पद दिया गया था? तो हाकिम का पद दिया गया था। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, राणा कुंभा की हत्या हुई थी तो कुंभलगढ़ में। चार नंबर ऑप्शन सही होगा। महाराणा कुंभा की हत्या कुंभलगढ़ दुर्ग में उसके पुत्र उदा के द्वारा की गई थी। ये इसकी व्याख्या दी गई, व्याख्या इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप की मृत्यु के पश्चात निम्न में से कौन सा राजपूत मेवाड़ का शासक बना था? तो वो बना था अमर सिंह। महाराणा प्रताप की मृत्यु हो चुकी थी, उसके बाद में राजपूत शासक अमर सिंह है वो शासक संभाल संभाल रहा था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा एक नंबर ऑप्शन अमर सिंह। अगला क्वेश्चन है, हल्दीघाटी के युद्ध को निम्न में से किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा है? अबुल फजल ने हल्दीघाटी के युद्ध को खमनोर का युद्ध कहा। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार पूछा जा चुका है। खमनोर का युद्ध, खमनोर का युद्ध, तो खमनोर का युद्ध हल्दीघाटी के युद्ध को कहा है, वो भी अब्दुल फजल ने। अगला क्वेश्चन है, राजस्थानी वास्तुकला का जनक किसे माना जाता है? तो राणा कुंभा को। वास्तुकला का जनक राजस्थान के अंदर है वो राणा कुंभा को माना जाता है। इसकी व्याख्या में देख तो महाराणा कुंभा का स्थापत्य कला में योगदान था। मेवाड़ के चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था। पुनः निर्माण महाराणा कुंभा द्वारा कराया गया था, जिसमें प्रमुख है ये जो दुर्ग है इनका पुनः निर्माण कुंभा ने कराया था। कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद का, बसंती दुर्ग सिरोही का, भोमट दुर्ग डूंगरपुर का और बदनौर दुर्ग भीलवाड़ा का इनका पुनर्निर्माण कुंभा ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, इसकी व्याख्या में एक और है, विजय स्तंभ कीर्ति स्तंभ का भी निर्माण कराया था, जैन कीर्ति स्तंभ का। और मंदिर निर्माण देखिए, कुंभल कुंभ श्याम मंदिर बनवाया था, कालिका मन, माता का मंदिर और दोनों चित्तौड़गढ़ में, कुशाली माता का मंदिर और जो बदनौर भीलवाड़ा में है, कुंभ स्वामी मंदिर बनवाया था जो कुंभलगढ़ में राजसमंद में, अचलगढ़ सिरोही का भी इन्होंने ही बनवाया था कुंभा ने। अगला क्वेश्चन, हल्दीघाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। देखिए ये क्वेश्चन कितनी बार एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है, सेकंड ग्रेड में, पुलिस में, बीएसटीसी में, कृषि प्रवेश में, एलएससी एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। इसकी व्याख्या दी गई है, वो इंपॉर्टेंट है।
तो व्याख्या में देखिए, हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह क्षेत्र में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच लड़ा गया था, जिसमें राणा का पठान सेनानायक हाकिम खां सूर व मुगल सेनानायक मानसिंह कछवा आमेर था। इस युद्ध में उपस्थित एकमात्र इतिहासकार बदायूनी था, जिसने इस युद्ध को गोगुंदा का युद्ध कहा है। कर्नल टोल्ट ने इसे मेवाड़ की थर्मोपली व अब्दुल फजल ने इसे खमनौर का युद्ध कहा है। ये इंपॉर्टेंट था, जितना भी हल्दी घाटी से युद्ध हुआ था उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं वो इस व्याख्या में कंप्लीट होते हैं। अगला क्वेश्चन है, जैन विद्वान जो महाराणा कुंभा के दरबार में था तो वो था मुनि जीन सेन सूरी। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सन पंद्रह सौ छिहत्तर के युद्ध के बाद अकबर ने उदयपुर का प्रशासन किसको सौंपा था? तो अमार आमेर के जगन्नाथ कछवाहा को पंद्रह सौ छिहत्तर के युद्ध के बाद अकबर ने उदयपुर का प्रशासन सौंप दिया था। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, सन चौदह सौ सैंतीस में मेवाड़ मालवा युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मालवा का महपा पंवार को मेवाड़ को सौंपने से इनकार किया था। इसकी व्याख्या में देखिए, सन चौदह सौ सैंतीस में मेवाड़ मालवा का युद्ध महाराणा कुंभा व मालवा के शासक सुल्तान महमूद शाह खिलजी के मध्य लड़ा गया था, जिनमें महाराणा कुंभा विजयी रहे थे। इस युद्ध को सारंगपुर का युद्ध भी कहा जाता है। मालवा विजय के उपलक्ष्य में कुंभा ने विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ का निर्माण करवाया था। ये व्याख्या है वो इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ का विजय स्तंभ किसके द्वारा बनाया गया था? तो महाराणा कुंभा के द्वारा बनाया गया था, ये ऊपर दिया गया है। किस मुगल शासक ने चित्तौड़ विजय के उपरांत मेवाड़ में सिक्का एलची जारी किया था? तो वो था अकबर। अकबर ने सिक्का एलची जारी किया था। उदयपुर स्थित एकलिंग मंदिर का निर्माण किस महाराणा के समय हुआ था? तो बप्पा रावल के समय उदयपुर में एकलिंग का जो एकलिंग जी का मंदिर है उसका निर्माण बप्पा रावल ने कराया था। एकलिंग जी मेवाड़ राज्य के कुल देवता माने जाते हैं। ये क्वेश्चन आ चुक आ सकता है कि एकलिंग जी है वो मेवाड़ के राज्य कुल देवता है, तो मेवाड़ के राज्य कुल देवता कौन है? एकलिंग जी। अगला क्वेश्चन है, महाराणा सांगा के मृत शरीर का दाह संस्कार किस स्थान पर किया गया था? मांडलगढ़ भीलवाड़ा में महाराणा सांगा के मृत शरीर का दाह संस्कार किया गया था। इसकी व्याख्या देखिए, महाराणा सांगा की मृत्यु पंद्रह सौ अट्ठाईस में कालपी मध्य प्रदेश में हुई थी। सांगा का अंतिम संस्कार मांडलगढ़ भीलवाड़ा में हुआ। सांगा का स्मारक या चबूतरा बसपा दौसा में है। सांगा की छतरी मांडलगढ़ दुर्ग में है। ये इंपॉर्टेंट है। अगला जो क्वेश्चन है, गोरा और बादल ने किसकी रक्षा की थी? गोरा और बादल ने रानी पद्मिनी की रक्षा की थी। अगला जो क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस महाराणा के शासन में शासनकाल में मेवाड़ महाराणाओं की के साथ सती होने की अंतिम घटना का विवरण मिलता है? तो स्वरूप सिंह के साथ। इसका आंसर होगा स्वरूप सिंह। अगला क्वेश्चन है, नौ मंजिल के विशाल कीर्ति स्तंभ को राणा कुंभा ने अपने किस उपास्य देव को समर्पित किया था? तो विष्णु को। निम्नलिखित में निम्नलिखित शासकों में से किसने भीलों को अपनी सैन्य व्यवस्था के रूप में उच्च स्थानों पर नियुक्त किया था? तो वो था महाराणा प्रताप। अगला क्वेश्चन है, प्रताप के शांतिपूर्वक अधीनता स्वीकार करने के लिए अकबर ने अंतिम शिष्टमंडल किसके नेतृत्व में भेजा था? तो टोडरमल के नेतृत्व में अंतिम शिष्टमंडल भेजा था टोडरमल को। खातौली युद्ध के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तीन सत्य और एक असत्य है। तो यह युद्ध सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। खातौली के युद्ध के बारे में यह कथन है, तो यह सत्य है। अगला है, खातौली मेवाड़ और मारवाड़ सीमा पर स्थित सामरिक महत्व का स्थल है, यह गलत है। अगला, इस युद्ध में सांगा ने इब्राहिम लोदी के पुत्र को बंदी बना लिए थे, ये सही है। महाराणा सांगा इस युद्ध में लंगड़ा हो गया था, यह भी सही है। इसकी व्याख्या में देखिए, पंद्रह सौ अठारह में खातौली वर्तमान कोटा जिले में है। स्थान पर महाराणा सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था युद्ध, जिसमें तीन घंटे के युद्ध के बाद इब्राहिम लोदी को पराजित हो गया और इस युद्ध में सांगा ने अपना एक हाथ पैर गंवा दिया था। इस युद्ध में सांगा के पुत्र भोजराज मीरा का पति घायल हुआ था, उसकी मृत्यु चित्तौड़गढ़ में हुई थी। इस युद्ध में राणा सांगा ने इब्राहिम लोदी के पुत्र का अपहरण किया और जिसे बाद में छोड़ दिया था। तेरह सौ तीन में चित्तौड़गढ़ के युद्ध के बाद अलाउद्दीन ने चित्तौड़गढ़ का नया नाम क्या रखा था? खिजराबाद। ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा जा चुका है। इसकी व्याख्या में देखिए कि तेरह सौ तीन में अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया था। उस समय चित्तौड़गढ़ का शासक रतन सिंह था और रतन सिंह की पत्नी थी पद्मिनी। इस युद्ध के समय मेवाड़ का पहला साका हुआ था, जिसमें गोरा बादल ने केसर की केसरिया किया और रानी पद्मिनी ने जौहर किया था। युद्ध के बाद अलाउद्दीन ने चित्तौड़गढ़ का नाम अपने पुत्र खिजर खां के नाम पर खिजराबाद रख दिया था। अगला क्वेश्चन, अलाउद्दीन खिलजी और मेवाड़ वासियों के बीच चित्तौड़गढ़ की घेराबंदी किस वर्ष हुई थी? तो तेरह सौ तीन वर्ष में। चित्तौड़गढ़ का तीसरा साका कब हुआ था? पंद्रह सौ सड़सठ में। देखिए तीसरा साका कब हुआ था? पंद्रह सौ सड़सठ में। और चित्तौड़गढ़ के तीन साके हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फर्स्ट में तेरह सौ तीन अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय राणा रतन सिंह का नेतृत्व किया था। दूसरा राणा सांगा और विधवा पत्नी कर्मावती के नेतृत्व में गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने पंद्रह सौ चौंतीस में आक्रमण के समय महाराणा विक्रम सिंह के सैनिकों ने देवलिया प्रतापगढ़ के रावत बाघ सिंह के नेतृत्व में दूसरा साका हुआ था। तीसरा साका पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर के आक्रमण के समय जयमल राठौड़ और पता सिसोदिया कलाजी राठौड़ के नेतृत्व में हुआ था। अगला जो क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा उदय सिंह को बचाकर अपने पुत्र की बलि देने वाली स्वामी भक्त दाइमा कौन है? पन्ना दाइमा है। अगला जो क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ संगीतराज कितने कोषों में विभक्त है? तो पांच कोषों में। पांच कोष है, पाठ्य रत्न, गीत रत्न और नृत्य रत्न, वाद्य रत्न और रस रत्न। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ महाराणा कुंभा की रचना नहीं है? तो महाराणा कुंभा की रचना यह नहीं है, कालानिधि। रसिक प्रिय है, सुधा प्रबंध, नृत्य रत्न कोश है। इसकी व्याख्या में देखिए इंपॉर्टेंट है, कुंभा द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथ है संगीतराज, गीत संगीत मीमांसा, रसिक प्रिया, गोविंद गीत गोविंद की का टीका, संगीत सुधा, संगीत रत्नाकर टीका। इसके अतिरिक्त कुंभा के अन्य प्रमुख ग्रंथ कामराज, रतिसार, सुंदा प्रबंधन और राजवर्धन, एकलिंग महा महात्म्य का प्रारंभिक भाग, संगीत संगीत कम दीपिका, नवीन गीत गोविंद, बाह्य प्रबंध, हरिवार्तिक इत्यादि रचित है कुंभा के द्वारा। चंपानेर की संधि किन राज्यों के बीच में हुई थी? तो मालवा और गुजरात के मध्य हुई थी चंपानेर की संधि। यह संधि चौदह सौ छप्पन में मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी और गुजरात के सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक के मध्य राणा कुंभा के विरुद्ध हुई थी। इस संधि के अनुसार मालवा गुजरात की संयुक्त सेना द्वारा मेवाड़ पर आक्रमण एवं विजय उपरांत मेवाड़ को आपस में बांट लेने का तय हुआ था। पंद्रह सौ उनसठ में उदयपुर शहर के संस्थापक के रूप में इतिहास में किसे श्रेय दिया जाता है? तो महाराणा उदय सिंह को यह श्रेय दिया जाता है कि पंद्रह सौ उनसठ में उदयपुर शहर के संस्थापक के रूप में महाराणा उदय सिंह को यह श्रेय दिया जाता है कि उदयपुर शहर को बसाया था। अगला जो क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप कालीन मेवाड़ की अंतिम राजधानी कहाँ थी? तो चावंड थी अंतिम राजधानी महाराणा प्रताप की। अगला क्वेश्चन है, उससे पहले व्याख्या देख लेते हैं। महाराणा प्रताप ने कुंभलगढ़ के पश्चात चावंड को अपनी राजधानी बनाया। तो चावंड के पास बांडोली गांव को निकट महाराणा प्रताप की छतरी बनी हुई है, जहां उनका अंतिम संस्कार किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था? तो गोगुंदा में हुआ था। महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक गोगुंदा में हुआ था। इसकी व्याख्या देखिए कब हुआ था। अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को गोगुंदा में महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था, अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को। अकबर के चित्तौड़ पर आक्रमण पंद्रह सड़सठ अड़सठ के समय वहां का शासक कौन था? महाराणा उदय सिंह था। अकबर ने जब चित्तौड़ पर आक्रमण किया था वहां का शासक महाराणा उदय सिंह था। कर्नल जेम्स टॉड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा? तो दिवेर के युद्ध को कर्नल जेम्स टॉड ने मेवाड़ का मैराथन कहा। पंद्रह सौ बयासी में महाराणा प्रताप की सेना मुगलों की सेना के मध्य दिवेर का युद्ध हुआ था। प्रताप की सेना का नेतृत्व कुंवर अमर सिंह व मुगल सेना का नेतृत्व सेना सुल्तान खान ने किया था। इस युद्ध में प्रताप की सेना विजयी हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित संगीत ग्रंथों में से कौन से ग्रंथ राणा कुंभा कृत है? एक नंबर है संगीत राज, दो नंबर संगीत मीमांसा, तीन है सुधा प्रबंध और चार है कलानिधि। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ये तीन ही है, संगीत राज, संगीत मीमांसा और सुधा प्रबंध। काला जो कलानिधि है ये नहीं है, यह कुंभा द्वारा ग्रंथ रचित ग्रंथ नहीं है। कलानिधि पुस्तक के लेखक है गोविंद, जो कि महाराणा कुंभा के दरबारी विद्वान थी। गोविंद की एक अन्य पुस्तक है द्वार दीपिका उदार धोरिणी। कुंभा द्वारा रचित लेख है संगीत सुधा, संगीत रत्नाकर, संगीत राज और वाद्य प्रबंधन, सूर प्रबंधन और संगीत मीमांसा, संगीत क्रम दीपिका। अकबर द्वारा प्रताप के पास भेजा गया प्रथम राजदूत कौन था? तो जलाल खां। अकबर ने महाराणा प्रताप को अपनी अधीनता स्वीकार करने के लिए सर्वप्रथम जलाल खां को अगस्त पंद्रह सौ बहत्तर को भेजा। इसके पश्चात अप्रैल पंद्रह सौ तिहत्तर में आमेर के मानसिंह को भेजा। अक्टूबर पंद्रह सौ तिहत्तर में अकबर के भगवान दास को भेजा। दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर में टोडरमल को भेजा था। यानी कि फर्स्ट जलाल खान और लास्ट में टोडरमल, ये याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, हल्दीघाटी के युद्ध में मुगलों और महाराणा प्रताप के सैनिकों के साथ साथ दोनों पक्षों के जिन हाथियों ने बहुत वीरता दिखाई थी उनके नाम क्या थे? लूणा, रामप्रसाद और गजमुक्त और गजराज ये हाथी थे। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के रक्षक के रूप में स्मरण किया जाता है तो भामाशाह का। महाराणा प्रताप के मंत्री भामाशाह ने 1580 ईस्वी में चुलिया ग्राम में प्रताप से मुलाकात कर अपनी पूरी निजी संपत्ति राणा राणा को सौंप दी थी। किसने 1303 में मेवाड़ चित्तौड़ पर आक्रमण किया और जिसके कारण पद्मिनी का जौहर कर अपने अस्तित्व की रक्षा करनी पड़ी थी? तो वो थे अलाउद्दीन खिलजी, जिसने चित्तौड़गढ़ पर 1303 में आक्रमण किया था। अगला जो क्वेश्चन है वो हमें कथन दिया है सत्य और सत्य। महाराणा राज सिंह ने अपने पूर्वजों की भांति पोषण की नीति अपनाई थी। मुगलों के साथ सांस्कृतिक आदान प्रदान से राजस्थान को लाभ हुआ। मेवाड़ का संस्थापक गुहिल था और खानवा का युद्ध बाबर और सांगा के बीच में 1528 में हुआ था। ये असत्य है। खानवा का युद्ध बाबर और सांगा के मध्य तो हुआ, लेकिन 17 मार्च 1527 को हुआ था। भरतपुर जिले में है बयाना के पास वर्तमान स्वरूप बताया गया है कि अभी बयाना के पास में है भरतपुर में, जिसमें बाबर विजय रहा था। इस युद्ध का महत्वपूर्ण परिणाम यह रहा कि भारत में मुगल सत्ता की स्थापना हो चुकी थी। अगला क्वेश्चन है, किस शासक को मेवाड़ की बौद्धिक कलात्मक उन्नति का सबसे अधिक श्रेय दिया जाता है? तो वह है महाराणा कुंभा। अगला क्वेश्चन है, सोलह सौ सत्तावन में मुगल उत्तराधिकारी संघर्ष में मेवाड़ के किस महाराणा से औरंगजेब ने सहायता प्राप्त करने का प्रयास किया था? तो वो थे राज सिंह। इसकी व्याख्या देखिए, शाहजहां के अंत समय उत्तराधिकारी संघर्ष राज सिंह ने अप्रत्यक्ष रूप से औरंगजेब का सहयोग किया था और औरंगजेब ने बादशाह बनते ही राज सिंह फर्स्ट को छह हजार रुपये का मनसबदार है वो दिया था। अगला जो क्वेश्चन है, राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? तो बयाना के युद्ध में राणा सांगा ने बाबर की सेना को हराया था। बयाना का जो युद्ध हुआ था 1527 में, जो भरतपुर में है बयाना, बयाना नामक स्थान पर हुए इस युद्ध में राणा सांगा की विजय हुई थी। दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं। क्वेश्चन अच्छे है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thanks for watching. आपका दिन।